नमस्कार प्रियसातियों मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं जोतिसोर समधान आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हस्त रेखा आपके हाथ की रेखाओं के आधार पर आपका कैरियर किस उमर में सेट होगा आपके पास गाड़ी होगी कि नहीं होगी आप व परसनल जीवन वैभाई की जीवन कैसा रहेगा साती साथ में आपकी शिक्षा और स्वास्था के बारे में भी चर्चा होगी एक ही वीडियो में आज आपको सब कुछ जानने को मिलेगा दोस्तों हाथ की जो मुख्य मुख्य रिखाए होती हैं लाइन ओफ लाइफ लाइफ ये लगवग लगवग आपको सारी बाते बता देती हैं तो आज दस बारा मिनट की वीडियो में आप सुक्स मुरूप से संपूरुन जानकारी ले पाओ मैं वीडियो को आगे बढ़ाओं इससे पहले मैं आपको बता दू यदि आप जोतिस के दुआरा अपनी समस्त प्रकार की समश्याओं का समधान चाहते हैं या बहुत अच्छी स्रेणी के राशी रतन खरीदना चाहते हैं तो आप हमसे संपरक कर सकते हैं मेरा फॉन नंबर मेरा वोट्सप नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं तो चलिए दोस्तों विशा में आगे बढ़ते हैं सबसे पहले सुरुबात करते हैं आपकी सिक्षा और स्वास्ते से दोस्तों ये जीवन रेखा होती है यदि किसी व्यक्ति की जीवन रेखा गहरी पतली और बिना किसी तूट फूट के बिना किसी क्रास के निसान के बिना किसी दीप चिन के इस पश्ट है तो ऐसे व्यक्ति की जीवनी शक्ति, रोग, पर्तिरोदक, शम्ता बहुत बढ़िया होती हैराम तोर पर ऐसा व्यक्ति बिमार नहीं पड़ता इसके विप्रीद जीवन रेकरा के टूटी-फूटी होने पर, दीप युक्त होने पर, गड़े से युक्त होने पर और यदि जीवन रेखा पर बहुत सारी अवरोद रेखाए हैं तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति को बहुत सारे संकट आते हैं और साती सात में स्वास्त संबंदित जो समश्चाए हैं वह भी चलती रहती है तो आपका स्वास्त है और आयूद जीवन रेखा की स्थिती पर निर्भर करता है अब बात कर लेते हैं आपकी शिक्षा की विशे में ये लाइन ओफ माइंड है मस्तिस्क रेखा मस्तिस्क रेखा जीतनी लंबी गहरी पदली होगी उतला जादा व्यक्ति का जो मस्तिस्क है उन्नत होगा मस्तिस्क रेखा के छोटी, टूटी, फूटी, द्वीप, युक्त और गड़े वाली होने से व्यक्ति की शिक्षा में कदम कदम पर रुगावटे आती है साथियों, मस्तिस्क रेखा के मजबूत होने के साथ-साथ आपके हाथ में जूपिटर का जो फिल्ड है, ब्रैस्पति अक्सेतर भी उभरा हुआ और इस पश्ट होना चाहिए, अगर ये दोनों कंडिशन आदमी के हाथ में बनती है मस्तिस्क रेखा उसकी बहुत बढ़िया है, ब्रैस्पति अक्सेतर बहुत बढ़िया है उच्छ शिक्षा के प्राप्ति होगी, और दोनों चीजों के कम्जोर होने पर व्यक्ति अशिक्षित होता है बात कर लेते हैं अब आपके प्रेम संबंदों के विशे में साथियों, हिर्दर एखा के इस पष्ट गहरी और बिना किसी रुकावट के ब्रहस्पति और सनी के बीच तक यदि चली जाती है तो ऐसा व्यक्ति अपने प्रेम संबंदों में सफल होता है, उसका वैवाई की जीवन भी सफल होता है लेकिन यदि किसी व्यक्ति की हिर्दर एखा जगे-जगे से टूटी हुई है, उसमें गड़े का निसान है, उसमें द्रीपचिन है या हिर्दर एखा लाष्ट में जाकर के नीचे की तरफ मूमेंट कर गई है तो ऐसे व्यक्ति को जीवन में अपने प्रेमी या प्रेमी का का सहयोग नहीं मिलता ऐसे व्यक्ति को जीवन में प्रेम संबंदों में भावनात्मक रूप से गहरी चोट पढ़ती है और कहीं बार पढ़ती है उसे कहीं सारी दिक्कतों का सामना करना पढ़ता है दोस्तो यदि हिर्दय रेखा के लाश्ट में कहीं सारी पतली पतली रेखाएं हिर्दय रेखा को रोक रही हैं ऐसे में व्यक्ति का प्रेम जीवन नरक के बराबर हो जाता है ऐसे व्यक्ति को सोच समझकर ही भावनातमक संबंद इस्थापित करने चाहिए और यदि हिर्दय रेखा लाश्ट में नीजे की तरफ मुमेंट कर गई मस्तिस करेखा की तरफ तो निश्चित रूप से ऐसे व्यक्ति को परिवार में और परिवार से बाहर दोनों कंडिशन में बहुत बड़ी निराशा का सामना करना पड़ता है यजे की ऐसे व्यक्ति का जीवन निराशा जनक बना रहता है अब बात कर लेते हैं जीवन में आपके पास कितना पैसा होगा दोस्तों यह निर्वर करता है जो आपके हाथ में ये अक्सेतर है ना एक रेक्सेतरियां आपर ये सारे के तारे ये एक तो उबरे हुए होने चाहिए, जो बहुत दबा हुआ हात होता है, उसमें भाग्यरेखा अच्छे से काम नहीं करती तो यदि ये अक्सेत्र, ब्रेस्पति, सनी, सूरी, अबूद, ये सारे अक्सेत्र उबरे हुए हैं, आपके हाथ में उभार है और आपके हाथ में ये लाइन ओफ लक भाग्य रेखा जो नीचे से लेकर के उपर की और जाती है यह बिलकुल इस पश्ट गहरी है और मनी बंद से प्रारंब होकर के आपकी भाग्य रेखा निर्वेगन शन्यक से तरतक से लिजाए और इसके साथ में एक दो छोटी छोटी पतली पतली सायक रेखाएं भी हो तो निश्चित रूप से व्यक्ति जीवन में बहुत तरक्की करता है 23 साल की उमर में ऐसे व्यक्ति को व्यवसाइक सफलता है मिलनी प्रारंब हो जाती है ऐसे व्यक्ति को कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखना पड़ता जिसके हाथ में भाग्य रेखा इस पश्ट हो और साथ में सायक रेखाएं भी हो अब यदि किसी की भाग्य रेखा प्रारंब होती है लाइन ओफ माइन दमस्टिस के रेखा से ऐसे व्यक्ति का भाग्य रेखा 35 साल की उमर के बाद ही होता है और भाग्य रेखा के हाथ में छिन भिन होने पर तूटी फूटी होने पर व्यक्ति को जीवन में धर्म दखके, खाने पड़ते हैं, ऐसी स्थिती बनी रहती है। बुद्अक्षेत्र उब्रा हुआ है, हाथ में व्यापार रेखा है और भाग्या रेखा सुद्रड़ और मजबूत है। ऐसा व्यक्ति बहुत बढ़ा मज़ा हुआ व्यापारी होता है, बहुत फस्क्लास तरीगे से उसका व्यापार आगे बढ़ता है। लेकिन जीवन आपको गाड़ी की प्रापती कब होगी और घर की प्रापती कब होगी इस विश्ः में है मिला गाड़ी पर बात करते हैं आपकी बांगे रहे हैं साद में आपका सूर्या भगा हुआ है रात में सूर्य रेखा है ये दो कंडिशन होने पर आपको 25 वर्ष के वस्था में वहन की प्राप्ति के योग बन जाते हैं यदि सूर्य क्सेत्र दबा हुआ है सूरिय रेखा चिनि भी हैं 35 के बाद में और सुरिय A START पूरी तरह से पिटा हुआ होने पर 50 के बाद में वहान प्राप्ती के यौग बनते हैं शाथ हैं हाथ में सुश्पष्ट भाग्यरेखा हो और बुड़ और सूरिय दो क्सेत्र व्यक्ति के यदि भाग्यारे का कमजोर है बुद्व सूर्य कमजोर है तो व्यक्ति को पैंतालिस के बाद में ही अपनी जगे में बैठने का सपना साकार होता है व्यक्ति की उंगलियां जितनी जादा लंबी इसपष्ट नुकीली बिना किसी तरोड मरोड के और देखने में खूब सुरत होंगी व्यक्ति उतना बुद्धिमान होता है वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब